ब्रिज कुषोर होमियोपाथिक होस्पिटल में होमियोपाथिक जन्म दाता डोक्टर हाणीमेन का जन्म दिम बड़ी धूम धाम से मनाया गया। अयोध्या के देवकाली रोड इसतितं ब्रिज कृशोर होउब्पैतिक हॉस्पिटल बहारश की तरह, इस बरश भी होउब्पैतिक आश्चती के दिन जन्म दाता, डोक्टर हैनीमेन के जन्म दिवस के अवसर पत सुन प्रिजजक किशोर होमेपैतिक होस्पिटल के प्रांगण में दूमधाम में दूक्टर हनी मेन का जर्म दिन मनाये गया। विज्जीकिशूर होमिपैथिक कॉलेज के टॉपर छाषात्राओं को मेडल और मोमेंटो देकर समानित कर छाषात्राओं के उज्चलभविस की कामना की गई। वहाई ब्रेज की शोर होमेपैथिक हॉस्पिटल के प्रिधानाचार उपेइंद रिसिंग तोमार ने बताया कि होमेपैथिक के जन्मदातर दॉक्टर हैनिमान की जन्मदिनकों हम लोग वर्ड होमेपैथि डे के रूप में हम धाम से मनाते हैं और वहीं इस उपलक्ष में हम इस अवसर पर जो भी कॉलर्स के शाथ शात्राय टॉपर है उनको मेडल देकर मेमेंटों देकर समानित किया गया है डॉक्टर हनीमैन के जीवन काल के बारे मताया गया उन्होंने किस तरह से होमेपैथिक को जन दिया और बढ़ावा दिया हम लोगों किस रोत को बढ़ाना है और कैसे होमेपैथिक को आगे बढ़ाना है आज होमेपैथिक दवायों के विविन प्रकार के मरीजों का इलाज किया जा रहा है और लोगों को जागरुक किया जा रहा है होमेपैथिक दवा का फाइदा जिसको मिल रहा है और होमेपैथिक से हो रहे ही रिसर्स के बारे में लोगों को पताया गया कि होमियोपैतिक दवा सभी बीमारी में कारगर है होमियोपैतिक को किस तरह बढ़ाना है इस पर भी चर्चा की गए इस अवसेपर बिजकुषोर होमियोपैतिक होस्पिटल के प्रतानाचार दॉक्टर उपेद निसिंग्तोमन ने डॉक्टर हैनिमेन की जन दिन के अवसर पर सभी को बधाई थी जो बच्चे हमारे टॉपर रहे हैं उनको Medal, certificate, और हमारे Dr Honeyman साव जो हमियोपधी के जनल दाताथ है उनके बारे में एक स्तरोत कैसे आगे बढ़ना है, लाइफ में हुमियोपधी को कैसे आगे पढ़ाना है, विभिन प्रकार के नही नहे जो research हो रहे हैं उसके बारे में जानकारी दी गई, इस college में सभी प्रकार के रोगी जो उपचारीथ होते हैं, और आगे क्या लख्ष रखना है, कितने रोगियों को, किस तरह के रोगियों को उनको उपचार करना है होमियुपैति से, होमियोपेथी का कैसे बढ़ावा करना है उसी के उपलक्ष में आज एक अच्छा कारिक्रम हम लोगों ने आयुजित किया है एनिमेन साथ का जन दिवस की रूप में मनाये गया है